सो, पहला वर्ड है फ्रेंड्स गुथा हुआ आटा या गुथा आटा, इसको english में क्या बोलेंगे? तो इसकी english हो जाएगी फ्रेंड्स डफ। डफ माने होता है गुथा हुआ आटा। नेक्स्ट है लोई। लोई को english में क्या बोलेंगे? तो लोई का english हो जाएगा friends duff ball. Duff ball माने होता है लोई। डफ बॉल माने लोई। नेक्स्ट है रोटी। रोटी को बोलते हैं टॉर्टिल्ला या चपाती भी बोल सकते हैं, टॉर्टिल्ला या चपाती। नेक्स्ट है पराठा। पराठा को बोलते हैं फ्लैट ब्रेड। फ्लैट ब्रेड माने होता है पराठा। नेक्स्ट है आलू का पराठा। आलू का पराठा तो potato stuffed flat bread, potato stuffed flat bread. Next है गोभी का पराठा। गोभी का पराठा को बोलेंगे cauliflower stuffed flat bread, cauliflower stuffed flat bread. इसका english हो जाएगा गोभी का पराठा का। नेक्स्ट है भरमा बैगन। भरुआ जिसका बोलते हैं भरुआ। भरमा बैगन का english हो जाएगा स्टफेड ब्रिंजाल, और इसको बोलते हैं एक और स्टफेड एग प्लांट भी बोलते हैं, स्टफेड एग प्लांट। नेक्स्ट है भुना हुआ चना। भुना चना की english क्या होगी फ्रेंड्स? तो इसको बोलते हैं रोस्टेड ग्राम। रोस्टेड ग्राम माने भुना चना। नेक्स्ट है इलायची दाना। इलायची दाना की english क्या होगी फ्रेंड्स? तो इसको बोलते हैं कम्फिट। कम्फिट माने होता है इलायची दाना। नेक्स्ट है मिश्री। मिश्री जो बड़ी होती है चीनी के जैसा, तो इसको बोलते हैं शुगर कैंडी। शुगर कैंडी माने होता है मिश्री। नेक्स्ट है फ्रेंड्स टोस्ट। टोस्ट, टोस्ट का english क्या होगा? तो इसकी english हो जाएगी फ्रेंड्स टोस्ट का रस्क। रस्क माने होता है टोस्ट। नेक्स्ट है फ्रेंड्स पेटीज। पेटीज को english में क्या बोलेंगे? तो पेटीज का english हो जाएगा friends puff pastry. Puff pastry माने होता है पेटीज। नेक्स्ट है नमकीन। नमकीन को english में क्या बोलेंगे फ्रेंड्स? तो नमकीन का english हो जाएगा क्रिस्प सॉल्टी। क्रिस्प सॉल्टी माने होता है नमकीन। नेक्स्ट है सैंडविच। सैंडविच का english सैंडविच ही हो जाएगा। नेक्स्ट है मुरब्बा। मुरब्बा को english में बोलते हैं जैम। जैम माने होता है मुरब्बा। नेक्स्ट है पापड़। पापड़ को क्या बोलेंगे? तो इसको बोलते हैं पापाडम। पापाडम। और नेक्स्ट है अचार। अचार की english क्या हो जाएगी, हो जाएगा फ्रेंड्स? तो पिक्कल। पिक्कल माने होता है अचार। पिक्कल माने अचार। नेक्स्ट है सिरका। सिरका को english में बोलते हैं विनेगर। विनेगर माने होता है सिरका। फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके अपनी राय ज़रूर बताएं फ्रेंड्स। तो सो नेक्स्ट हम देख लेते हैं फ्रेंड्स बुढ़िया के बाल, बुढ़िया के बाल, इसकी इंग्लिश हो जाएगी कैंडी फ्लॉस। कैंडी फ्लॉस माने बुढ़िया के बाल, और बोलते हैं कॉटन कैंडी भी बोलते हैं इसको। नेक्स्ट है कुल्फ़ी। कुल्फ़ी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? तो कुल्फ़ी की इंग्लिश हो जाएगी Indian ice cream. Indian ice cream माने होता है कुल्फ़ी। नेक्स्ट, और इसको कुल्फ़ी भी बोला जाता है, ये आपको ध्यान देना है। नेक्स्ट है दलिया। दलिया की इंग्लिश क्या हो जाएगी फ्रेंड्स? तो दलिया को बोलते हैं पोरिज। पोरिज माने होता है दलिया। नेक्स्ट है नींबू का शरबत। नींबू का शरबत, तो इसकी इंग्लिश हो जाएगी लेमन एड। लेमन एड माने होता है नींबू का शरबत। नेक्स्ट है फ्रेंड्स छाछ। छाछ को इंग्लिश में बोलते हैं बटर मिल्क। बटर मिल्क माने छाछ होता है। नेक्स्ट है राब। राब की इंग्लिश क्या होगी फ्रेंड्स? तो राब को इंग्लिश में बोलेंगे ट्री एकल। ट्री एकल माने होता है राब। नेक्स्ट है फ्रेंड्स भुट्टा। भुट्टा की इंग्लिश हो जाएगी कॉर्न या रोस्टेड बोल सकते हैं, कॉर्न या रोस्टेड कॉर्न, इसकी इंग्लिश भुट्टा। नेक्स्ट है लपसी। लपसी को क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? तो लपसी की इंग्लिश हो जाएगी बटर। बटर माने होता है लपसी। और नेक्स्ट है फ्रेंड्स उबला हुआ अंडा। उबला हुआ अंडा को बोलते हैं बॉयल्ड एग। नेक्स्ट है भुर्जी। भुर्जी इसको बोलते हैं स्क्रम्बलेड एग। नेक्स्ट है जर्दी। जर्दी जो अंडे का जर्दी होता है उसकी इंग्लिश हो जाएगी यॉक। यॉक माने होता है जर्दी। नेक्स्ट है आमलेट। आमलेट को इंग्लिश में बोलते हैं आमलेट ही बोलते हैं, ऑमलेट। नेक्स्ट है फ्रेंड मांस। मांस को इंग्लिश में बोलते हैं मीट। मीट माने होता है मांस। और नेक्स्ट है फ्रेंड जो आपको कमेंट करके बताना है बुढ़िया के बाल और इलायची दाना, इसका इंग्लिश आपको कमेंट करके बताना है फ्रेंड्स। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर।